कहानी बहुमत का सत्य। जहाँ मूर्खों का बहुमत होता है, वहाँ सत्य भी असत्य हो जाता है। दोपहर का समय था। आकाश में सूर्य चमक रहा था। जोरों की गर्मी पड़ रही थी। गर्म हवा के झोंके भी चल रहे थे। पशु, पक्षी और मनुष्य सभी छाया की ओट में पड़े हुए थे। एक राजहंस उड़ता हुआ एक ऐसे वृक्ष पर जा बैठा, जिसकी कोटर में एक उल्लू निवास करता था। राजहंस वृक्ष की डाल पर बैठते ही बोला, ओ, बड़ी भीषण गर्मी है। सूर्य ऐसा तप रहा है, मानो प्रचंड आग का गोला हो। राजहंस के शब्द उल्लू के कानों में भी पड़े। वो अपने कोटर के भीतर से बोला, बड़े मूर्ख हो तुम। कह रहे हो गर्मी पड़ रही है और आकाश में सूर्य तप रहा है। जान पड़ता है, दिमाग खराब हो गया है। उल्लू की बात को सुनकर राजहंस चकित हो उठा। वो आश्चर्य भरे स्वर से बोला तो क्या मैं झूठ कह रहा हूँ? तुम्हें दिखाई नहीं पड़ रहा है कि आकाश में सूर्य तप रहा है और जोरों की गर्मी पड़ रही है? राजहंस की बात को सुनकर उल्लू कुछ क्रोध में आ गया। बोला, मुझे मूर्ख बना रहे हो? अरे, इस समय न तो गर्मी है और न सूर्य चमक रहा है। भला रात में कहाँ सूर्य चमकता है? सूर्य क्या होता है? मैं तो उसे जानता ही नहीं। सूर्य चमक रहा है या नहीं? गर्मी पड़ रही है या नहीं? इस बात को लेकर उल्लू और राजहंस में विवाद होने लगा। देर तक विवाद होता रहा। जब कुछ निर्णय नहीं हो सकता तो उल्लू बोला, यहाँ से कुछ दूर पर सघन वन के भीतर एक वृक्ष के ऊपर हमारे बहुत से जाति भाई रहते हैं। चलो, उन्हीं के पास चलें और उन्हीं से निर्णय कराएँ कि इस समय गर्मी पड़ रही है या नहीं और सूर्य चमक रहा है या नहीं। राजहंस ने उल्लू की बात मान ली। फलतः राजहंस और उल्लू दोनों उड़ पड़े। दोनों उड़ते हुए सघन वन में उस वृक्ष पर जा पहुँचे, जिस पर बहुत से उल्लू निवास करते थे। वन इतना सघन था कि चारों ओर अंधेरा सा छाया हुआ था। वृक्ष पर पहुंचकर उल्लू ने अपनी जाति के भाइयों को बुलाकर कहा, भाइयों, ये राजहंस बड़ा मूर्ख है। ये कहता है कि इस समय आकाश में सूर्य तप रहा है और गर्मी भी बड़े जोरों से पड़ रही है। मैंने इसे बहुत समझाया कि न तो सूर्य तप रहा है और न गर्मी पड़ रही है, पर यह मानता ही नहीं है। तुम लोग सभी निर्णय करो कि किसकी बात सच है, मेरी या राजहंस की। उल्लू की बात सुनकर सभी उल्लू ठठाकर हंस पड़े। कुछ उल्लू एक साथ ही बोले, क्यों जी, तुम ऐसा कह रहे हो? बड़े मूर्ख मालूम हो रहे हो। क्यों हट कर रहे हो? ये तो ठीक कह रहा है कि न तो इस समय गर्मी पड़ रही है और न आकाश में सूर्य तप रहा है।
राजहंस बोला, तुम सभी लोग भी उसी की बात का प्रतिपादन कर रहे हो। कैसी विचित्र बात है। आकाश में सूर्य तप रहा है और गर्मी भी पड़ रही है, किंतु तुम सबको भी न तो सूर्य दिखाई पड़ रहा है, न गर्मी लग रही है। जब राजहंस अपनी बात पर अड़ा रहा तो सभी उल्लू क्रुद्ध हो उठे। उन्होंने क्रुद्ध होकर राजहंस पर आक्रमण कर दिया। राजहंस भाग खड़ा हुआ। अच्छी बात तो ये थी कि उस दिन समय, उस समय दिन था। दिन में उल्लुओं को दिखाई नहीं पड़ता। अतः राजहंस अपना प्राण बचाने में सफल हो गया। राजहंस मन ही मन पछताने लगा कि वो क्यों उल्लुओं के बीच में गया। उल्लू तो उल्लू ही होते हैं। उन्हें दिन में दिखाई नहीं पड़ता। दिन में दिखाई न पड़ने के कारण वे तो यही कहेंगे, न तो सूर्य है और न गर्मी पड़ रही है। राजहंस का पछताना ठीक ही था। मूर्खों के बीच में नहीं जाना चाहिए, क्योंकि जहाँ बहुत से मूर्ख होते हैं, वहाँ सत्य भी असत्य हो जाता है। इसलिए जो बुद्धिमान हैं, वे मूर्खों से दूर ही रहते हैं। कहानी से शिक्षा। मूर्ख अपने हठ पर अड़े रहते हैं। मूर्खों के बीच में ही नहीं जाना चाहिए। जहाँ मूर्ख अधिक संख्या में रहते हैं, वहाँ सत्य भी असत्य हो जाता है। कहानी समाप्त।